Hello students, कैसे हो आप सब। आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel frequency tutorial पे और मैं हूं आपकी biology teacher doctor Kiran Vats. तो बच्चों, आज का जो टॉपिक है हमारा बड़ा ही सिंपल और बहुत अच्छा टॉपिक है, endoplasmic reticulum, जो आपने पहले नाइन्थ क्लास में भी पढ़ा हुआ है सेल वाले चैप्टर में, बट यहाँ पे हमें उसको थोड़ा सा वाइड फॉर्म में पढ़ना है। Endoplasmic Reticulum के फंक्शन क्या होते हैं, स्ट्रक्चर कैसा होता है और किस किस तरह से ये काम करता है, वो सारी चीज़ें हमने इसमें डिस्कस करनी है। तो बच्चों स्टार्ट करते हैं अपना न्यू टॉपिक endoplasmic reticulum. तो endoplasmic reticulum को सबसे पहले किसने डिस्कवर किया? तो फर्स्ट डिस्कवरी किसने की? सबसे पहले इसको डिस्कवर किया था गार्नियर ने और क्लूडी ने। इन दोनों ने क्या किया, सबसे पहले इसको डिस्कवर किया। बट इसका जो अल्ट्रा स्ट्रक्चर है, जो इसका अल्ट्रा स्ट्रक्चर है ईआर का, उसको किसने बताया? अल्ट्रा स्ट्रक्चर दिया था बच्चों पोर्टर ने, क्लूडी ने और फुलैम ने। ठीक है, ये तो हो गया कि भाई डिस्कवरी किसने की। फिर क्या पढ़ा कि इसका अल्ट्रा स्ट्रक्चर किसने दिया। फिर है कि जो ईआर की टर्म है उस टर्म के बारे में किसने बताया? तो ईआर की टर्म के बारे में बताया किसने? पोर्टर ने। आपके जो ये क्वेश्चन है जैसे कि टर्म किसने दी, अल्ट्रा स्ट्रक्चर किसने दिया, फर्स्ट डिस्कवरी किसने की, तो ये आपके कई बार आ चुके हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। ठीक है, उसके बाद है कि जो endoplasmic reticulum है present in all eukaryotic cell, सभी यूकैरियोटिक सेल में endoplasmic reticulum प्रेजेंट होता है, किसको छोड़ के? एक्सेप्ट जर्मिनल सेल। एक तो जो जर्म सेल होती हैं उनको छोड़ करके, और दूसरा किसको? Mature mammalian RBC. Mature mammalian RBC को छोड़ करके और जर्मिनल सेल को छोड़ करके बाकी सभी सेल्स के अंदर endoplasmic reticulum प्रेजेंट होता है। ठीक है, तो जो endoplasmic reticulum है इसकी प्रेजेंस किस बात पे डिपेंड करती है? क्या कहा है बेटा मैंने कि जो endoplasmic reticulum है उसकी प्रेजेंस या एब्सेंस किस बात पे डिपेंड करती है? तो देखो किस किस पे डिपेंड करती है।
फर्स्ट सेल डेवलपमेंट, कि भाई सेल का डेवलपमेंट कैसे हो रहा है, और दूसरा सेल डिफरेंशिएशन, सेल डिफरेंशिएशन। अब देखो सेल डिफरेंशिएशन क्या होता है। सेल डिवीजन तो सबने सुना है कि भाई सेल डिवाइड हो जाती है, नई सेल बना देती है। तो सेल डिफरेंशिएशन क्या होता है? जब सेल का डिवीज़न होता है तो सेल क्या करती है, अपने फंक्शन के अकॉर्डिंग अपने स्ट्रक्चर को चेंज कर लेती है। जिस सेल को जैसा फंक्शन परफॉर्म करना होता है उसी के अकॉर्डिंग वो अपना स्ट्रक्चर मेंटेन करती है, उसको हम बोलते हैं सेल डिफरेंशिएशन। मतलब अपने फंक्शन के अकॉर्डिंग सेल डिवाइड हो गई हैं। तो जब कभी भी सेल की डेवलपमेंट हो रही हो या फिर सेल का डिफरेंशिएशन हो रहा हो, तब डिपेंड करेगा कि उसमें endoplasmic reticulum जो है उसका फॉर्मेशन होगा या फिर नहीं होगा। ठीक है, तो अब देखते हैं कि किसमें होता है और किसमें नहीं होता है। एम्ब्रियोनिक सेल, एम्ब्रियोनिक सेल जो है उसमें endoplasmic reticulum प्रेजेंट नहीं होता। सेकंड क्या है, स्पर्मेटोसाइट। स्पर्मेटोसाइट, अब देखो स्पर्मेटोसाइट क्या है, स्पर्म को प्रोड्यूस करने वाले सेल। तो स्पर्मेटोसाइट के अंदर भी endoplasmic reticulum प्रेजेंट नहीं होता। तो भाई सबसे ज़्यादा डेवलपमेंट किस में होता है, endoplasmic reticulum का सबसे ज़्यादा डेवलपमेंट किस में होता है? तो more development, more development of E R किस में होता है बेटा, इन पेनक्रियाज। एक तो पेनक्रियाज की सेल में होता है और दूसरा किस में होता है, लीवर की सेल में। याद रखने की बात है। क्या भाई, क्या पढ़ा है हमने कि एम्ब्रियोनिक सेल में तो होता ही नहीं है, स्पर्मेटोसाइट में भी नहीं होता है। किस पे डिपेंड करता है कि भाई सेल के डेवलपमेंट कैसे हो रही है और उसका डिफरेंशिएशन कैसे हो रहा है। फिर सबसे ज़्यादा किस में होता है, पेनक्रियाज की सेल में होता है और लीवर की cell that is the hepatocyte cell, इनके अंदर प्रेजेंट होता है। ठीक है बेटा, अब देखो endoplasmic reticulum जो है वो न्यूक्लियस के नियरेस्ट, न्यूक्लियस के नियरेस्ट ऑर्गेनेली है। न्यूक्लियस के सबसे नज़दीक कौन सी ऑर्गेनेली है, तो endoplasmic reticulum है। ठीक है, पूरी सेल का मतलब एक सेल जो है उसका 10% वॉल्यूम endoplasmic reticulum ऑक्यूपाई करता है। मतलब पूरी सेल जो है उसका 10% जो है वो endoplasmic reticulum ने कवर कर रखा है, 10% हिस्सा, ठीक है। तो endoplasmic reticulum का हमने क्या बताया है कि भाई उसने कितना एरिया कवर कर रखा है। अब जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है जस्ट उसके बाहर ही क्या प्रेजेंट है, एक नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर जिसको हमने नाम क्या दे दिया है, endoplasmic reticulum का। तो क्या है बेटा, हम क्या लिख सकते हैं कि जो endoplasmic reticulum है वो कहाँ से एराइज होता है, कहाँ से एराइज होता है। तो क्या लिखा हमने, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के इवेजिनेशन से। क्या बोला बेटा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के इवेजिनेशन। इवेजिनेशन का मतलब देखो क्या हुआ, जैसे ये क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ये है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ठीक है। अब ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में से देखो ये बाहर की तरफ निकला हुआ दिखाया ना मैंने, तो इसी को बोलते हैं इवेजिनेशन। मतलब क्या है, बाहर की तरफ निकला दिखा दिया तो इसी को क्या बोलते हैं, इवेजिनेशन। अगर मैं यहाँ पे अंदर की तरफ दिखाती इसको तो उसको बोलते हैं इनवेजिनेशन। तो आपसे अगर कोई पूछे कि भाई बता दो endoplasmic reticulum जो है वो कहाँ से एराइज होता है, तो हम क्या कहेंगे कि जो endoplasmic reticulum है वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के इवेजिनेशन से एराइज होता है, ठीक है बेटा। चलो अब नेक्स्ट जो है वो हम इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रहे हैं, ये हम उसका स्ट्रक्चर बना रहे हैं, ठीक है। ये बना दिया ये, ठीक है। ये क्या है, ये एक नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर बनता जा रहा है। क्या है ये, एक नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर बनता जा रहा है, एक नेटवर्क की तरह चलता जा रहा है पूरा स्ट्रक्चर, ठीक, कुछ इस तरह से पूरा क्या है, ये एक नेटवर्क की तरह दिखाई दे रहा है हमें।
समझ में आ रहा है ना आपको? ये क्या है, एक नेटवर्क की तरह बनता जा रहा है और फैलता जा रहा है, बड़ा होता जा रहा है। ये बाहर, अब ये तुम सोचोगे ये क्या हो रहा है, तो इसको भी मैं बताऊंगी कि ये भी एक स्ट्रक्चर ही बन रहा है, ठीक है। ये कुछ इस तरह से हो गया, ये स्ट्रक्चर इस तरह से हो गया है, ऐसे भी दिखा सकते हैं हम, कैसे ही दिखा सकते हैं, ठीक है। अब देखो ये स्ट्रक्चर बन गया है endoplasmic reticulum का, बट अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है। हमने इसमें थोड़े-थोड़े राउंडेड स्ट्रक्चर को ड्रॉ भी करना है, तो ये हमने ड्रॉ कर दिए राउंडेड स्ट्रक्चर। अभी बेटा बना लेते हैं कि जो ये हमारा ये स्ट्रक्चर मैंने बनाया है ना नेटवर्क के जैसा, इसके बाहर कुछ छोटे-छोटे ग्रैन्यूल्स को भी दिखाना पड़ेगा। क्या है, इसके बाहर कुछ छोटे-छोटे ग्रैन्यूल्स को भी हमने दिखाना पड़ेगा, क्योंकि इसके ऊपर जो ये ग्रैन्यूल्स हैं, ये कौन से ग्रैन्यूल्स हैं? ये है बेटा राइबोसोम। क्या है ये? राइबोसोम। Endoplasmic Reticulum जो है उसके सरफेस पे राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं, बट वो पूरी सरफेस पे प्रेजेंट नहीं होते हैं। कुछ सरफेस ऐसा होता है जो बिल्कुल स्मूथ होता है और कुछ एक सरफेस ऐसा है जो बिल्कुल रफ होगा। रफ कौन सा होगा? जिसके ऊपर राइबोसोम होंगे। तो रफ का मतलब क्या हुआ कि भाई वो कैसा है, स्मूथ नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि उसके ऊपर क्या आ गए हैं, राइबोसोम आ गए हैं, इसलिए वो स्मूथ नहीं है। और भाई स्मूथ कौन सा है? जिसके ऊपर कुछ भी नहीं है, वो बिल्कुल प्लेन है, है ना। क्या है वो? बिल्कुल प्लेन है। तो देखो इसमें भी राइबोसोम को बनाना है और यहाँ पे जो ये राउंडेड स्ट्रक्चर हमने ड्रॉ किए हैं, इनके चारों तरफ भी हमने ग्रैनुलर स्ट्रक्चर को ड्रॉ करना है, ठीक है। चलो ये हमने ड्रॉ कर दिया, कुछ इधर भी ड्रॉ कर देते हैं क्योंकि भाई ड्रॉ करना कंपलसरी है, तो इसमें हम कोई भी कंजूसी नहीं कर सकते। हम ऐसा नहीं कर सकते कि भाई एक को छोड़ दें एक पे कर दें, तो जितने बनाए हैं सभी पे बनाना पड़ेगा, ठीक है। चलो ये हो गया हमारा स्ट्रक्चर। अब इसमें ये देखो यहाँ पे ये है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ये है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के जस्ट बाहर क्या है, ये स्ट्रक्चर किसका बन गया है पूरा, ये पूरा स्ट्रक्चर बन गया है endoplasmic reticulum का। किसका बन गया है? Endoplasmic reticulum का। अब जो endoplasmic reticulum का ये नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर बना, तो बेटा किससे बना ये? Endoplasmic Reticulum के पास क्या होते हैं? तीन एलिमेंट्स होते हैं।
क्या होते हैं? तीन एलिमेंट्स होते हैं। तो जो वो तीन एलिमेंट्स होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं जिनसे मिलकर के इसका पूरा स्ट्रक्चर बना है। फर्स्ट जो एलिमेंट है वो है सिस्टर्ना। क्या है? सिस्टर्ना। सेकंड जो है वो है वेसिकल और थर्ड जो है वो है ट्यूब्यूल्स। क्या है कि पहला तो हो गया भाई सिस्टर्ना, दूसरा हो गया वेसिकल और थर्ड जो है वो कौन सा है? ट्यूब्यूल्स। ये तीनों क्या कहलाते हैं? ये कहलाते हैं elements of the endoplasmic reticulum. इन्हीं तीनों से मिलकर के endoplasmic reticulum का स्ट्रक्चर बना हुआ है। ठीक है बेटा, अब ये जो स्ट्रक्चर हमने ड्रॉ किया है, देख रहे हो ना आप सब इसको, तो जो ये स्ट्रक्चर हमने यहाँ पे ड्रॉ किया है उसमें से हम एक बार इन तीनों को देख लेते हैं कि भाई ये तीनों जो हैं पूरा बना हुआ है, तो ये हैं कौन-कौन से। ध्यान से देखो एक बार, ये लॉन्ग ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं आपको, ये ये लॉन्ग ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर हैं। तो बेटा इनको तो मैंने नाम दे दिया सिस्टर्ना। क्या नाम दिया मैंने इनको? सिस्टर्ना। ठीक है, अब आपको ये भी दिखाई दे रहे हैं राउंडेड, है ना, इनको मैंने नाम दे दिया वेसिकल। क्या नाम दिया है? वेसिकल। और थर्ड आपको ये दिखाई दे रहे हैं ना, ये कुछ ब्रांच्ड लाइक स्ट्रक्चर, इनको हमने नाम दे दिया ट्यूब्यूल्स। ठीक है, तो क्लियर हो गया होगा आपको क्या कि भाई endoplasmic reticulum में तीन एलिमेंट हैं। कौन से कौन से? एक तो भाई ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है हमें, जिसके ऊपर क्या है? राइबोसोम है, तो नाम क्या दे दिया? सिस्टर्ना। दूसरा क्या है भाई? राउंडेड स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, नाम क्या दे दिया? वेसिकल। तीसरा, ये हमें कुछ एक ब्रांच लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं बिल्कुल बाहर की तरफ, और इनकी सरफेस देखो कैसी है, बिल्कुल प्लेन है, बिल्कुल स्मूथ है, तो नाम क्या दे दिया? ट्यूब्यूल्स। तो ये तीनों क्या हो गए बेटा? ये तीनों हो गए एलिमेंट्स। अब एक एक करके तीनों को पढ़ लेते हैं। ठीक है, सिस्टर्ना के बारे में पढ़ते हैं, वेसिकल्स के बारे में पढ़ते हैं और ट्यूब्यूल्स के बारे में पढ़ते हैं। तो जो फर्स्ट एलिमेंट है बच्चों वो है सिस्टर्ना। ठीक है, पहले एक बार हम इस सिस्टर्ना को ड्रॉ करके देखते हैं, फिर इसके बारे में लिखते हैं हम। ठीक है, तो फटाफट ड्रॉ कर लेते हैं। अभी तो पढ़ा है, है ना, अभी अभी तो पढ़ के आए हैं हम स्ट्रक्चर में, अभी अभी तो देखा है हमने। क्या देखा है कि भाई ये लॉन्ग होते हैं और ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर के होते हैं। और क्या पढ़ा है कि भाई ये कोई भी ब्रांच लाइक स्ट्रक्चर इनके पास नहीं होता। और क्या पढ़ा है कि भाई इनकी सरफेस पे क्या प्रेजेंट है, इनकी सरफेस पे प्रेजेंट है राइबोसोम, ये भी पढ़ा है हमने, है ना। तो जो जो पढ़ा है वो सारी इसकी प्रॉपर्टी हो गई।
ये क्या है बेटा? राइबोसोम है। इनके ऊपर जो मैंने रेड से दिखा दिए हैं, छोटे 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 ग्रेन्यूल्स हैं, ये क्या है? राइबोसोम है। ठीक है, ये स्ट्रक्चर किसका है? सिस्टर्ना का है। चलो इसको देखकर हम लिख देते हैं इसके बारे में। फर्स्ट क्या है कि ये कैसे हैं? लॉन्ग। दूसरा ये कैसे हैं? नैरो। और कैसे हैं बेटा? ये ट्यूब की तरह हैं। कैसे हैं? ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर के हैं, है ना। और कैसे हैं? कोई ब्रांच दिख रही है? नहीं। तो क्या लिख देंगे? ये कैसे हैं? अनब्रांच्ड। ठीक है, ये हो गया हमारा फर्स्ट पॉइंट जो हमने इसको देखकर लिख दिया। अब सेकंड पॉइंट क्या है बेटा? इनके ऊपर क्या प्रेजेंट है? राइबोसोम। क्या है? Ribosomes. Ribosomes present on the surface of cisterna. इसकी सरफेस पे क्या है? राइबोसोम प्रेजेंट है। और जो थर्ड पॉइंट है वो हमारा कुछ ज़्यादा ही इम्पोर्टेंट है, इसलिए मैं उसको दो दो स्टार डाल के लिख रही हूँ। तो इम्पोर्टेंट है तो क्या है भाई? डायमीटर पूछा जाता है आपसे। क्या पूछा जा रहा है? डायमीटर। कि भाई डायमीटर कितना होता है? तो हम बता देंगे कि डायमीटर जो है वो 40 से लेकर के 50 माइक्रोमीटर तक हो सकता है। ठीक है, और क्या पूछा जा सकता है कि भाई सिस्टर्ना जो है इनका सबसे ज़्यादा नंबर किन सेल में होता है? दोबारा सुनो, सिस्टर्ना जो है इनका सबसे ज़्यादा नंबर कौन सी सेल में होता है? तो हम क्या बता देंगे? Cisterna more in protein forming cell. जो सेल प्रोटीन का फॉर्मेशन करती हैं उनमें सिस्टर्ना भी ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं। तो ये हो गया सिस्टर्ना के बारे में, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है, आसानी से याद हो जाएगा। अब सेकंड कर लेते हैं हम। तो बेटा सेकंड क्या है? वेसिकल्स। अब वेसिकल्स का स्ट्रक्चर भी हमने ड्रॉ करना पड़ेगा यहाँ पे, है ना। पर हमें पता है कैसा होता है, राउंडेड होते हैं ये। और हमें ये भी पता है कि भाई राउंडेड के साथ साथ और क्या है इनकी सरफेस पे, राइबोसोम भी प्रेजेंट है। पता है ना हम सबको ये? हम्म, सबको पता है। चलो तो एक चीज़ और, अब यहाँ पे मैं सबके चारों तरफ राइबोसोम नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि हमको पता है इस चीज़ का, तो इसलिए क्या है कि भाई मैंने दो पे दिखा दिया तो इसका मतलब क्या है, सभी वेसिकल्स पे प्रेजेंट होते हैं। हम इसकी प्रॉपर्टी लिख लेते हैं, क्या है, दिखने से कैसा लग रहा है, राउंडेड। कैसा है, राउंडेड, या फिर ओवल शेप के भी वेसिकल्स हो सकते हैं। सेकंड क्या है, इनमें भी क्या है, राइबोसोम्स प्रेजेंट है। कहाँ? ऑन their surface. इनकी सरफेस पे राइबोसोम प्रेजेंट है। थर्ड पॉइंट क्या लिख सकते हैं बेटा? वही इम्पोर्टेंट है जो क्या, डायमीटर। कि भाई डायमीटर बता दो जल्दी से कितना होता है। तो कितना होता है भाई? 25 से लेकर और 500 माइक्रोमीटर तक इतना हो सकता है इनका, ठीक है। और इनका नंबर कौन सी सेल में ज़्यादा होगा? ये भी किस में ज़्यादा होंगे? More in the protein forming cell. इनका नंबर भी ज़्यादा कहाँ होगा? प्रोटीन फॉर्मिंग सेल में ही इनका नंबर ज़्यादा होगा। तो ये है बेटा वेसिकल्स के बारे में, ये भी कोई मुश्किल तो नहीं है, बड़ा आसान सा है। थर्ड कौन से थे? ट्यूब्यूल्स। तो ट्यूब्यूल्स को लिख लेते हैं एक बार। ट्यूब्यूल्स, ठीक है। तो भाई स्ट्रक्चर तो ड्रॉ करना ही पड़ेगा, तो ये हमने ड्रॉ कर दिया, ये देखो, और भी ड्रॉ कर देंगे, ये देखो, ठीक है। तो भाई हम तो ड्रॉ कितने भी कर सकते हैं, बहुत सारे कर सकते हैं हम तो ड्रॉ। ये कर दिया हमने ड्रॉ यहाँ पे। चलो, तो ये हमने किसका स्ट्रक्चर बना दिया है यहाँ पे? ट्यूब्यूल्स का। तो कैसा लग रहा है ये? ऐसा लग रहा है जैसे इस ट्यूब के अंदर से ब्रांच निकल गई हो, है ना। कैसा लग रहा है कि ट्यूब के अंदर से जैसे कि ब्रांच निकल गई हो, कुछ इस तरह का लग रहा है। तो इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं हम। फर्स्ट पॉइंट क्या है इसका कि जो ट्यूब्यूल्स जो होते हैं <clears throat> ये कैसे हैं? ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर के होते हैं, बट कैसे होते हैं? ब्रांच्ड, ठीक है। और ये कैसे होते हैं? ये वाइडर होते हैं। किससे? सिस्टर्ना से। ये सिस्टर्ना से वाइडर होते हैं। थर्ड पॉइंट क्या है कि इनके ऊपर कोई भी राइबोसोम प्रेजेंट नहीं होता। और बेटा ये क्या, ये क्या है? ये न्यूक्लियस के बिल्कुल बाहर की तरफ है। न्यूक्लियस के सबसे नज़दीक तो सिस्टर्ना था, है ना। ये क्या था? बिल्कुल आउटर साइड था ये। तो ये क्या है? ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन के नियर प्रेजेंट होते हैं। ये क्या है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन के नियर प्रेजेंट होते हैं। इनका भी डायमीटर पूछा जा सकता है। तो डायमीटर कितना है बेटा? 50 से लेकर 100 माइक्रोमीटर। देखो आपको क्या है, आपको जो तीनों एलिमेंट्स पढ़े हैं उन तीनों का डायमीटर ज़रूर याद होना चाहिए। बाकी क्या है कि तीनों का अगर स्ट्रक्चर हमें आता है तो और प्रॉपर्टीज़ हम लिख सकते हैं उसकी। और एक पॉइंट ये याद होना चाहिए आपको कि भाई सिस्टर्ना है या फिर वेसिकल्स हैं या फिर ट्यूब्यूल्स हैं, ये किन सेल्स के अंदर इनका नंबर ज़्यादा होता है। तो अगर हम ट्यूब्यूल्स की बात करें तो ये किन में ज़्यादा होते हैं? More in Lipids forming cell, lipids forming cell में इनका नंबर ज़्यादा होता है। तो ये था बेटा ट्यूब्यूल्स के बारे में। अब नेक्स्ट देख लो एक बार। All three elements of ER are interconnected to each other. मतलब क्या है कि जो तीनों के तीनों एलिमेंट्स हैं वो एक दूसरे के साथ कनेक्टेड फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। They also connect with nucleus, क्योंकि भाई सिस्टर्ना वाला पार्ट तो न्यूक्लियस के साथ कनेक्ट था। प्लाज्मा मेम्ब्रेन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ बिल्कुल आउटर वाला पार्ट कनेक्ट होता है, and Golgi bodies, and Golgi bodies, ठीक है। तो क्या है कि जो कॉम्प्लेक्स बनता है, this complex like structure is called, जो मतलब क्या है कि ये तीनों तो आपस में कनेक्ट थे ही, उसके साथ साथ क्या है ये न्यूक्लियस के साथ भी कनेक्ट हो गए, गोल्जी बॉडीज़ के साथ भी हो गए, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ भी हो गए। तो एक बहुत बड़ा नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर बन गया ना इनका। तो जो ये कॉम्प्लेक्स बना है इनका, उसको बोलते हैं साइटोप्लाज्मिक वैक्यूलर सिस्टम। क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्मिक वैक्यूलर सिस्टम, ठीक है। नेक्स्ट है बेटा types of endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum के कितने टाइप हैं? तो बेटा इसके दो टाइप हैं, एक है आर ई आर और दूसरा है S E R. So R E R क्या है? Rough endoplasmic reticulum, rough endoplasmic reticulum. और जो एस ई आर है वो क्या है? स्मूथ endoplasmic reticulum, ठीक है। अब इन दोनों के बारे में एक बार थोड़ा-थोड़ा पढ़ लेते हैं हम। सबसे पहले है आर ई आर। तो आर ई आर क्या है भाई? Ribosome present on the surface of surface of E R. अगर endoplasmic reticulum की सरफेस पे राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं तो उस endoplasmic reticulum को हम क्या बोल देते हैं? रफ endoplasmic reticulum. ठीक है, क्या कहा है बेटा मैंने कि अगर endoplasmic reticulum की सरफेस पे कुछ ग्रैन्युलर लाइक स्ट्रक्चर मतलब राइबोसोम अगर प्रेजेंट हैं तो उसको क्या कहा जाता है? रफ endoplasmic reticulum कहा जाता है। तो जो ये राइबोसोम्स हैं जो इसके ऊपर प्रेजेंट हैं तो वो किसी के साथ बाइंड भी हुए होंगे, किसी ने बाइंड भी किया होगा उसको। तो क्या है, a protein, sorry, a glycoprotein, a glycoprotein help ribosome attachment. अब क्या है, एक स्पेशल टाइप का ग्लाइकोप्रोटीन होता है जो राइबोसोम की endoplasmic reticulum के ऊपर अटैचमेंट में हेल्प करता है। ठीक है, तो उस ग्लाइकोप्रोटीन को क्या बोलते हैं जो इसके अटैचमेंट में हेल्प करता है, उसको बोलते हैं हम राइबोपोरिन। क्या बोलते हैं? राइबोपोरिन। राइबोपोरिन क्या है? एक टाइप का ग्लाइकोप्रोटीन है जो कि राइबोसोम की हेल्प करता है endoplasmic reticulum के सरफेस पर चिपकने में। ठीक है, अब जो एंड, अब जो आर ई आर है, रफ endoplasmic reticulum है, इसको एक नाम दिया था, क्या था वो? एर्गेस्टोप्लाज्म। क्या था? एर्गेस्टोप्लाज्म या फिर एर्गेस्टोप्लाज्मा। अब ये नाम रफ endoplasmic reticulum को किसने दिया था? ये नाम दिया था गार्नियर ने, जिसने सबसे पहले डिस्कवर किया था endoplasmic reticulum को। उसी ने क्या है, ये नाम भी दिया था एर्गेस्टोप्लाज्म। ठीक है, अब क्या है कि इसको एक नाम और भी दिया गया, तो जो एक और नाम दिया गया वो क्या था? अल्फा साइटो मेम्ब्रेन। क्या था? अल्फा साइटो मेम्ब्रेन। और जो ये नाम था ये किसने दिया था? सियोस्ट्रैंड ने। किसने दिया था? सियोस्ट्रैंड ने। ठीक है, क्या नाम दिया था? अल्फा साइटो मेम्ब्रेन। ठीक है, अब एक ध्यान से समझो बिल्कुल चीज को। निजिल्स ग्रैन्यूल का सबको पता है, निजिल्स ग्रेन्यूल्स, जिसको हम ट्रायगॉइड बॉडीज भी बोलते हैं, निजिल्स ग्रेन्यूल या फिर ट्रायगॉइड बॉडीज भी बोलते हैं, ये कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? साइटोन, या फिर लिख सकते हैं सेल बॉडी ऑफ न्यूरॉन। जब हम न्यूरॉन का स्ट्रक्चर हमने पढ़ा था तो न्यूरॉन जो है उसका एक साइटोन वाला पार्ट है, एक एक्सोन वाला पार्ट होता था। तो साइटोन वाला पार्ट जो है, ये साइटोन वाला पार्ट है, तो इस पार्ट में क्या है, फ्लूइड भरा हुआ है और उस फ्लूइड के अंदर क्या थे, कुछ इस तरह से ग्रेन्युलर लाइक स्ट्रक्चर भी प्रेजेंट थे। ठीक है, तो जो ये ग्रेन्युलर लाइक स्ट्रक्चर यहाँ पे थे, इन्हीं को निजल्स ग्रेन्यूल्स बोलते हैं। तो ये ग्रेन्यूल किससे बनते हैं? Nissl's granules formed by the small pieces of RER and Golgi bodies. जो निजिल्स ग्रेन्यूल जो थे वो रफ endoplasmic reticulum के स्मॉल पीसेस से और गोल्जी बॉडीज़ के स्मॉल पीसेस से मिलकर बने हुए हैं। ठीक है, और आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, पहले पूछा हुआ है, तो आप इसको ध्यान से लिखना और याद करना। अब देखो, रफ endoplasmic reticulum जो है ये सबसे ज़्यादा कौन सी सेल में है? More in protein forming cell. इनका नंबर भी किसमें ज़्यादा होता है? प्रोटीन फॉर्मिंग सेल में ज़्यादा होता है।
तो क्या है?
जो रफ endoplasmic reticulum है इसका भी ज़्यादा नंबर कौन सी सेल में होता है? प्रोटीन फॉर्मिंग सेल में होता है। तो किसी एक प्रोटीन फॉर्मिंग सेल का हम एग्जाम्पल भी ले लेते हैं यहाँ पे, जैसे जाइमोजन। जाइमोजन, अब जाइमोजन जो है सेल, ये कहाँ प्रेजेंट होती है? गैस्ट्रिक ग्लैंड में। कहाँ है? गैस्ट्रिक ग्लैंड। हमारे स्टमक के अंदर बहुत सारी गैस्ट्रिक ग्लैंड प्रेजेंट होती हैं, उनमें जाइमोजन सेल भी हैं जो कि प्रोटीन फॉर्मिंग सेल होती हैं। और ये क्या करती हैं, ये अपने अंदर से एक एंजाइम को रिलीज़ करती हैं, नाम क्या है? पेप्सिनोजन एंजाइम। ठीक है, क्या है? पेप्सिनोजन एंजाइम को रिलीज़ करती हैं जो कि प्रोटीनीशियस नेचर का होता है। ठीक है, तो ये था बेटा हमारा रफ endoplasmic reticulum के बारे में। इससे नेक्स्ट जो है वो हम स्टार्ट करेंगे अपना स्मूथ endoplasmic reticulum के बारे में। तो आई, I hope आपको ये टॉपिक बड़ा अच्छा लगा होगा और ब-, बहुत अच्छे से आपको ये समझ में आया होगा।
तो इससे अगली वीडियो में हम अपने अगले पार्ट्स के साथ मिलते हैं, जो कि होगा हमारा स्मूथ endoplasmic reticulum. तो तब तक बेटा आप इसको पढ़ते रहिए और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक ज़रूर करना और कमेंट भी करना कि आपको वीडियो कैसी लगी है और आपको अगला टॉपिक जो चाहिए वो कौन सा चाहिए, ठीक है। और अगर कोई नया व्यूअर है जो पहली बार हमारे चैनल पे आया है तो वो भी लाइक ज़रूर करे, शेयर करे, सब्सक्राइब करे। तो बच्चों मिलते हैं अगले लेक्चर में अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, खुश रहिए, बाय बाय।